Hello friends, welcome back to our YouTube channel. SSC JE को लेके बहुत से लोगों के बहुत से क्वेश्चंस थे कि सर आप इसमें कुछ गाइडेंस दीजिए। तो देखिए, मेरा गाइडेंस ऐसा नहीं रहता है कि मुझे कोई लास्ट में आपको कोड देना है या मेरा कोई एक पर्टिकुलर बैच है जिस पे आप जाकर वो कोड यूज कर सकते हैं, या कोई मैंने बहुत बड़ी प्रिपरेशन कर रखी है, बहुत सी पीडीएफ्स आपके सामने हम डालने वाले हैं, ये पेपर का पैटर्न है, ये सब है। वो चीज़ें जनरली यूट्यूब पे अवेलेबल हैं और एक दो वीडियो नहीं, कई वीडियो अवेलेबल है। मैंने लगभग सभी वीडियो को अच्छे तरीके से देखा और जाना कि आखिर चीज़ें वो कौन सी ज़रूरी हैं जो आपको सिलेक्शन करा दें, क्योंकि इस चैनल पे जो लोग जुड़े हैं अभी तक जो मेरा आइडिया है उसमें नॉन सिंसियर तो कोई है ही नहीं। एक आध जो हैं वो दो चार दिन टिकते हैं, उसके बाद वापस चले जाते हैं। उन्हें हमारी बातें शायद पचती नहीं है या उन्हें वैसी ग्लैमरस लगती नहीं है, कुछ भी कह लीजिए। SSC JE का एग्ज़ाम हो या किसी भी चीज़ का एग्ज़ाम हो, हमने पहले भी आपसे चर्चा की थी एमपीपीएससी में मैंने बहुत बार कहा था कि सिविल में जो पेपर आ रहा है एई और जेई में, उस पेपर में एक्यूरेसी मैटर करती है, नॉलेज एक लेवल पे आके सेचुरेट हो जाती है, फिर केवल ये निर्भर करता है कि वहाँ पे आप संयम से काम लेते हैं या एक्साइटेड हो जाते हैं। वहीं पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम ज़्यादा जिसके सही होते हैं उसकी उस पर डिफर कर जाता है। इसलिए नॉन टेक को ख़राब मत करिएगा। जिन लोगों ने मेरी बातें मानी उनके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं। बहुत से ऐसे मैसेजेज आए, आए हैं, मुझे मन किया मैं उन चीज़ों को डाल देता हूँ, लोग देखेंगे, इंस्पायर होंगे। फिर चूंकि वो सेल्फ प्रेज में चला जाता है, उन सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा मुझे फ़िलहाल तो लेना देना है ही नहीं। SSC JE 2022 का जो पैटर्न है वो पहले जैसा ही है, टायर वन टायर टू एग्ज़ाम होना है। अब अगर पिछले साल के आप कट ऑफ वगैरह को देखें तो आप पाएंगे कि सीपीडब्ल्यूडी लेने के लिए, जो कि अपने आप में सबसे ज़्यादा प्रेफरेबल डिपार्टमेंट होता है, आपके अराउंड 140 प्लस मार्क्स अगर आ रहे हैं तो आपको लगभग 150 मार्क्स, या आप ये मान के चलिए, हाँ 150 कह सकते हैं, 150 मार्क्स आपके सेकेंड पेपर में भी अगर हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको सीपीडब्ल्यूडी मिल जाएगा। सीपीडब्ल्यूडी में पिछली बार 306 नंबर कट ऑफ था जनरल का, और उसके शायद 155 मार्क्स थे, 155 मार्क्स थे सेकेंड पेपर में, यानी उसके 150 मार्क्स रहे थे। अब इसका ये मतलब नहीं है कि जिसके 140 मार्क्स हैं उसका सिलेक्शन सीपीडब्ल्यूडी में नहीं हुआ होगा, उसके 165 मार्क्स रहे होंगे सेकेंड पेपर में। तो जो उनका कट ऑफ देने का तरीका है उससे केवल ये पता चल सकता है कि जो लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट है उसके सेकेंड पेपर में जो मार्क्स हैं वो फुल मार्क्स से घटाकर उसके प्री में कितने रहे होंगे। तो ये नहीं कहा जा सकता कि 150 से कम आने पर सीपीडब्ल्यूडी नहीं मिलेगा। एक्चुअली में जो फाइनल कट ऑफ बनता है उसमें प्री और मेंस एक तरीके से टायर वन और टायर टू के मार्क्स जोड़े जाते हैं। तो यहाँ पर जितने ज़्यादा मार्क्स आप टायर वन में ले आएंगे उतनी ही सहूलियत होगी आपको टायर टू में, जितने कम भी आएंगे ओवरऑल आपका अगर कट ऑफ क्रॉस हो जाता है तो you are selected finally.
इंटरव्यू का कोई यहाँ पे चांस ही नहीं है, केस ही नहीं है, सिचुएशन अब इंटरव्यू की नहीं रहती है। अब बात ये आती है कि कैसे इस कंपटीशन को बीट किया जाए। अगर आप सबसे ज़्यादा अगर कोई वीडियो मुझे दिखा था तो उसमें शायद तैंतीस हज़ार लोगों ने उस वीडियो को देखा था, यानी तैंतीस हज़ार लोग किसी कही हुई बात को सुन रहे हैं। अगर सिंसियरिटी लेवल देखो तो देखने वालों की सिंसियरिटी लेवल यूट्यूब पर अगर कोई मैक्सिमम व्यूज जाता है तो फोर्टी परसेंट रहती है उनकी बातों को पचाने की। तो अगर देखा जाए तो बारह हज़ार लोग हो गए। अब बारह हज़ार लोग में अगर और सिंसियरिटी लेवल देखा जाए तो प्रभावित होने वालों की संख्या रहती है लगभग बीस परसेंट। तो बारह हज़ार का बीस परसेंट अगर आप देखें तो ये लगभग चौबीस सौ लोग आएंगे। चौबीस सौ लोगों में अगर वो ट्रूली गाइडेंस अगर कोई लेगा तो वो हज़ार लोग होंगे, अगर उसके थ्रू गाइडेंस लेगा तो हज़ार लोग होंगे। ऐसे ही अगर चार पांच स्टैंडर्ड बड़ी बड़ी कोचिंगों को देखा जाए तो हज़ार हज़ार लोग, पाँच हज़ार लोग ये हो गए। और जो जाइंट्स हैं दिल्ली में बैठे हैं, जिनके कोर्सेज ऑनलाइन अपने आप बिक जाते हैं, जिनकी क्लासेज हैं, जिनके बैच में छः छः सौ बच्चे हैं, उनको अगर जोड़ा जाए तो पाँच हज़ार वो हो गए। तो दस हज़ार स्टूडेंट्स तो यही हो गए जिनको सब पता है सिलेबस क्या है, पढ़ना कहाँ से है, कंटेंट जिनके पास है, तो सिलेक्शन उनका कहाँ से होगा। अगर सपोज हम मान के चलते हैं आठ सौ सीटें हैं, हज़ार सीटें हैं, हज़ार मान लेते हैं, वैसे हज़ार आएंगी नहीं, मान लेते हैं हज़ार हैं या आठ सौ मान लेते हैं, तो उस केस में उन दस हज़ार में आप कैसे आएंगे? अब अब उन दस हज़ार में हैं, उनको सब कुछ पता है, उनमें कैसे लीड करेंगे? अब उसी के हिस्से हैं, जो ट्यूटर आपको बता रहा है वही आप कर रहे हैं, उसमें हो सकता है ठीक है एक्यूरेसी है, रिमेम्बरेंस है, पता चला पेपर उन चीज़ों को देख के थोड़ी ना आता है कि सामने वाली कोचिंग वाले ने क्या पढ़ा है, वो देख कर नहीं आता। इन दस हज़ार के अतिरिक्त भी हज़ार स्टूडेंट्स होते हैं, वो हज़ार स्टूडेंट्स आराम से बैठकर रूम पर पढ़ रहे हैं, आराम से बैठकर एम टेक कर रहे हैं, I T के भीतर हैं, कहीं पे भी हैं, किसी भी जगह प्रिपरेशन कर रहे हैं, पढ़ा भी रहे हैं। उनको किसी भी यूट्यूब चैनल से, किसी भी प्रिपरेशन से कोई ख़ास बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है। उनको ये पता होता है कि प्रीवियस ईयर का पेपर हमें देखना है, कौन सी चीज़ ऐसी है जो सबकी लगभग कमज़ोर है और जिस पर लिटरली उनका ध्यान कम जा रहा है। आइए अब उस चीज़ को डिस्कस करते हैं। जैसे for example previous year questions को अच्छे से अटेम्प्ट किया, उसके पैटर्न को एक एक पॉइंट टू पॉइंट समझा। अगर चार हमारे पास छः पेपर अगर प्रीवियस ईयर के हैं, छः सेट हैं हमारे पास, और अगर हमने उनको ध्यान से देखा तो हम इतना तो जज कर लेंगे कि ये प्रश्न बार बार आ रहा है, इस तरीके का प्रश्न, तो इस प्रश्न की शोध हो जाए कि इसका क्या सोल्यूशन है। फिर क्या किसी के हमें गाइडेंस की वहाँ ज़रूरत है? अगर हम अपने शोध से उस प्रश्न को निकाल लेते हैं, या कोई ऐसा पर्सन है, सपोज मैंने उस चीज़ को किया और आपके सामने ये रखा कि भाई पांच बार ये क्वेश्चन आया तो ये रिपीटेड रहेगा ही रहेगा, तो इसका ये तरीका होता है, यानी वो नंबर आपका कंफर्म हो गया, उसमें कोई डाउट रखना नहीं है आपको।
अब जैसे रीजनिंग है, रीजनिंग दूसरे को तो ये लगता है कि 50 में ये मेरे 50 हो गए, जो हवाबाजी की बातें होती हैं, 50 में 50 हो जाएंगे और 50 में 25 इसमें हो जाएंगे, अब हमको सिविल में करना है और हम इतना कर लेंगे, टायर 1 में तो हो ही जाएगा, टायर 2 में हम लिख देंगे और हमारे मार्क्स आ जाएंगे। उन सब बातों का वही बात मैं पहले भी बोलता रहा हूँ कि ये गलतियाँ नहीं करनी हैं। और जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, अगर आपको टायर 1 में मैक्सिमम मार्क्स लाने हैं तो only way goes from non tech. ऐसा नहीं है कि मैं कोई नॉन टेक पे आपको मतलब, अ, वो कर रहा हूँ कि यहाँ पे कोई कोर्स सेल होने वाला है और उसी को आप लें, नॉन टेक ही आप पढ़ें। प्रैक्टिकल बात बता रहे हैं, आप इतने एग्जाम्स दे चुके हैं, इवन यूपीपीएससी एई में भी आपने देखा जिसकी हिंदी जीएस अच्छी है उसके सिलेक्शन के चांसेज भी बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ पे जो 50 नंबर आपके रीजनिंग के हैं, इसमें आराम से 45 तक लाए जा सकते हैं। लेकिन लेट ऐसे नहीं कि आप आराम से, आराम का मतलब लेटे लेटे नंबर आ गए, ऐसे नहीं आएंगे। उन क्वेश्चंस के थ्रू होकर जाइए, अपने कॉन्सेप्ट बिल्ड करिए, प्रैक्टिस करिए सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चंस, तो एक पॉसिबिलिटी बनती है कि आप 45 ले आएंगे। और ये बहुत सुप्रीम पॉसिबिलिटी है, मतलब सुप्रीम केस में है जब आपकी will power बहुत अच्छी है कि नहीं we have to do that, we have to do that. और अगर बात की जाए नॉन टेक में जीएस के पोर्शन की 50 की, तो जो चीज़ें मैं आपको बताता हूं तो उसमें संभावना है कि आपके 30 प्लस और 35 तक मार्क्स आ सकते हैं। 50 में 50 की बात मैं करूंगा नहीं, क्योंकि बहुत सी चीज़ें कंपाइल रहती हैं उसमें। उस लेवल पे पढ़ने के लिए कम से कम, कम से कम ख़राब से ख़राब सिचुएशन में आपको 6 मंथ्स पूरे के पूरे चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि 50 में आपके 45 प्लस मार्क्स आएँ तो 6 मंथ्स आप रख लीजिए डेली बेसिस पे 3 आवर्स के लिए, तब जाके वहाँ पे आपसे क्वेश्चन 45 प्लस लाने की क्षमता होगी। तो उसकी बात मैं नहीं करूँगा, 30 से 35 नंबर की बात करूँगा। 30 एटलीस्ट आपके आ जाएंगे अगर आप हमारी बताई हुई चीज़ों को फॉलो करेंगे। बाकी हम तो कुछ ना कुछ ज़रूर करते हैं हर एग्जाम में, तो इसमें भी करेंगे, ठीक है। तो ये 30 और 45, ये जो 75 नंबर हैं, ये आपकी बहुत बड़ी ताकत है। अब रही बात सिविल के 100 क्वेश्चंस की, अब आप इमेजिन कर लो यहीं से कि आपका ख़राब से ख़राब सिचुएशन रहेगा तो आप कितना कर ले जाएंगे, ख़राब से ख़राब रहेगा तो आप कितना कर ले जाएंगे। और फिर सेकेंड पेपर भी आपके पास ऑप्शन रहता है। तो टायर 1 का कट ऑफ जो भी आता है उसको क्लियर करने के लिए नॉन टेक पे आपकी कमांड होना बहुत ज़रूरी है। हमने कुछ चीज़ें आपके लिए लिखी हैं जो आप अभी से शुरू कर सकते हैं और that will be truly fruitful. 12 set बना लीजिए 5 पेजेज के, current affairs I will suggest you from the December 2021। कोई भी क्वेश्चन आपका वहाँ छूटे ना, इसके लिए दिसंबर 2021 से लेके और जो 12 सेट हैं वो अक्टूबर 2021 तक के लिए बना लीजिए। I think इसमें 11 सेट बनेंगे। तो आप ऐसा करिए कि 11 सेट ही रखिए, दिसंबर 2021 से लेके अक्टूबर तक के बना लीजिए और फिलिंग स्टार्ट कर दीजिए। Five pages for current affairs का मतलब आप करंट अफेयर्स की जो भी स्टैंडर्ड पीडीएफ है वेबसाइट्स के थ्रू मिले आपको, या पीआईबी इंडिया के थ्रू जो न्यूज हैं, पीआईबी इंडिया के थ्रू डायरेक्ट क्वेश्चन उठ के आते हैं। जो लोग यूपीएससी वगैरह की सेल्फ स्टडी करते हैं उनको पता है कि पीआईबी इंडिया का कितना बड़ा यूज है, तो उसके थ्रू आप कर सकते हैं। या अगर आपको कोई चैनल लगता है तो उसकी मंथली करंट अफेयर्स के थ्रू जाइए, जिसमें वो चीज़ों को मतलब डिस्कस करता है कि कौन-कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है। Don't go through the questions, questions can be मतलब भूल सकते हो आप, बट कॉन्सेप्चुअली आप चीज़ें नहीं भूलोगे। दैट बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे किसी ने यूपी बजट से रिलेट करके अगर क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं तो पॉसिबिलिटी है कि वहाँ बजट का क्वेश्चन उसके बाद भी उसका गलत हो जाए, लेकिन अगर उसने बजट में पॉइंट्स नोट किए हैं तो ये संभावना है कि उसका क्वेश्चन उसी के भीतर आएगा। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये फाइव पेजेज का मतलब थोड़ा-थोड़ा, ज़रूरी नहीं कि आप आज अगर जनवरी का किए हैं तो जनवरी के जब तक पाँच पेज नहीं भर जाएँ तब तक ना करिए। जनवरी का किया है, नेक्स्ट डे आप फरवरी का कर लीजिए। माइंड सेट रनिंग मोड में रहना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन साइंस के आते हैं, जिसमें बायो में इंक्लिनेशन रहता है। अगर जीएस के पोर्शन की बात करें तो साइंस के क्वेश्चन जो भी स्टैंडर्ड बुक आपको मिले, लूसेंट की मिले या कोई अदर पब्लिकेशन की आपको लगे, अभी हमने उस पर रिसर्च नहीं की है कि कौन सी बुक हो सकती है, उसको भी हम सजेस्ट कर देंगे एक दो दिन में कि कौन सी बुक को प्रेफरेबली आपको साइंस के लिए सिलेक्ट करना चाहिए। Don't go through the YouTube questions, ये चीज़ें परमानेंटली आपके माइंड में स्टोर नहीं रहती हैं। एक्यूरेसी में अगर कमी लोगों की रहती है तो उसके पीछे रीजन है कि डिजिटल फॉर्मेट में आप ज़्यादा स्टडी करते हैं। आल्दो पेपर, अ, आजकल डिजिटल फॉर्मेट में भी हो रहे हैं, तो I will suggest कि डिजिटल फॉर्मेट के थ्रू क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने से अपने आप को जितना हो सके बचाएं। कॉन्सेप्चुअली बुक्स से पढ़ें, पीडीएफ से पढ़ें, थ्रिलर में मत जाएं जहाँ पे लाइव क्लासेस चल रही हैं, कमेंट करो, हाँ अब तुम आ जाओ, तुम क्या कह रहे हो, यहाँ पर क्या होगा। उन सब बातों से आपका जो फोकस लेवल होता है चीज़ों को ग्रैप्स करने का, वो स्लिप करता है। Understand what I am saying to get selected, I am not saying to get excited. किसी चीज़ को सुनकर एक्साइट हो जाए मैं कर दूंगा और उसके दो घंटे बाद चार घंटे बाद फिर अपने पैटर्न पर आ जाना, तो ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है। जो हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी के क्वेश्चन हैं उनको कंपाइल करने के लिए 2015 से 2021 के यूपी पीसीएस के प्री के स्टैटिक क्वेश्चंस कर लीजिएगा। इससे आपके वहाँ लगभग सभी सही होने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। वो कहीं से भी पूछेंगे, वो इन छः वर्षों में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, बल्कि हम कहेंगे 2013 से कर लीजिए, 12 से कर लीजिए, जितना खींच सकते हैं उतना खींच लीजिए। हम आपको एश्योर करते हैं कि इसके बाद आपके वो क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। इसका एक पैटर्न है, प्रीवियस ईयर के अगर छः सात साल के आप क्वेश्चंस लगाएंगे तो लगभग सभी चीज़ें वो आ जाती हैं जो एग्जाम में पूछे जाने के लिए एग्जाम के पेपर बनाने वाले को इम्पोर्टेंट लगती हैं। उसका भी एक सेट मेथड होता है। जैसे आपने देखा होगा कि पिछले जो एग्जाम्स हुए हैं, चाहे हिंदी का हो चाहे जीएस का हो, अगर मैं किसी किसी चीज़ पर जोर दे देता हूँ, इसको पूछेगा ज़रूर, उसके पीछे रीज़न है कि मेरा काम पिछले लास्ट अगर आठ से दस साल में अगर आप मुझसे देखें जो मैंने वर्क किया है, उसमें मैंने वर्क इन्हीं सब चीज़ों का सबसे ज़्यादा किया है। To create content for test series, to create content for books, to create content for particular test, for in class test, और खुद पढ़ाना भी रहे समझ लो उस लेवल पे चीज़ें बिल्टअप भी करनी हो तो आइडिया आइडिया ठीक ठाक रहता है, इसमें कोई शक नहीं है। और रीजनिंग एप्टीट्यूड के लिए कोई भी स्टैंडर्ड बुक आप फॉलो कर सकते हैं, आर एस अग्रवाल की मिल जाए वो ठीक है, या कोई अदर पब्लिकेशन की टी एम एच वगैरह की मिल जाए वो भी ठीक है, प्रैक्टिस कर लीजिए। जब आप इस पे काम आज से, कल से, परसों से जब से शुरू कर देंगे तो आप जब भी सिविल पढ़ेंगे तो आपको इधर वाले कॉन्फिडेंस की वजह से उधर भी एक अलग ताकत लगेगी, एक अलग टाइप का शोध फील होगा कि इसमें भी तो अस्सी से ऊपर लाने ही लाने हैं। सिविल का भी पेपर अगर आप देखें किसी भी साल का, सौ क्वेश्चन में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन वैसे होते हैं जिनमें आपको फिर से मैं कहूँगा बहुत ज़्यादा माइंड यूज नहीं करना। जो U P P S C, M P P S C, U K P S C दे के आया वो आज की डेट में अगर SSC JE का प्रीवियस ईयर का पेपर उठा के देखे तो वो सत्तर क्वेश्चन ऐसे सही करेगा जिसमें उसको ये भी नहीं सोचना है कि इसमें ऑप्शंस दूसरे क्या दिए हैं। He read the question, he got the answer, ये सिचुएशन होगी। तो फ्लुएंसी, कंटिन्यूटी, हार्ड वर्क कभी ना कभी काम आता है। बस ये होता है कि कहीं पे पेशेंस रखना होता है, कहीं पे टाइम फ्रेम नहीं उतना अच्छा। ये चीज़ तो हो गई कि किस तरीके से SSC JE की प्रिपरेशन करनी है। अब हमारा क्या रोल है? हमारा रोल ये रहेगा कि एक अगस्त से हम आपके लिए जीएस के क्वेश्चंस लेके चीज़ें शुरू करेंगे। इसके अलावा कुछ चीज़ मैं इसमें इस बार एडिशनल रखना चाहता हूँ। कुछ चीज़ एडिशनल का मतलब एक सुपर हंड्रेड बैच या सुपर फिफ्टी बैच जिनको मैं पर्सनली हर लेवल पे गाइड कर सकूँ, और उसका क्राइटेरिया सिर्फ पैसा ना हो कि आप हमें इतने पैसे दे दीजिए फिर you are eligible to contact me, eligible to ask anything. उसके अलावा भी मैं कुछ क्राइटेरिया रखना चाहता हूँ। हो सकता है कि कोई एक मैं आपको क्वेश्चन पेपर दूँ जिसका आंसर्स मुझे चाहिए, अब उस क्वेश्चन पेपर का सिलेबस वगैरह क्या होगा ये बिटवीन the जो डेज हैं। उस सुपर फिफ्टी बैच की जो सबसे बड़ी खूबी है वो ये नहीं है कि आप SSC JE क्वालिफाई कर जाएं, उसकी खूबी ये है कि आप within the span of at least one and half year you should be in job and that should be a government job.
ये उसका मतलब क्राइटेरिया है कि उस 50 लोगों को हर हाल में हम एक टाइम फ्रेम, निश्चित टाइम फ्रेम में सिलेक्शन की ओर न केवल अग्रसर कर दें बल्कि रियल में उनका सिलेक्शन हो जाए। ये मेरी सोच है। अब जो बच्चा बहुत मतलब अभी पिछले 2-3 साल में बीटेक किया है उसको क्या करना चाहिए वाली अगर जोन आए <clears throat> तो मेरा मानना ये है कि SSC JE की प्रिपरेशन करिए। अगर आपने अभी तक एमटेक नहीं किया है, एमटेक करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, उस चीज़ को छोड़कर भी गेट को फॉर्म ज़रूर भरिए, गेट को ज़रूर दीजिए। इसका बहुत बड़ा मेंटल इम्पैक्ट पड़ता है। आपके कितने नंबर आते हैं डजेंट मैटर, गेट का एग्ज़ाम ज़रूर दीजिए। अगर आपको HBDI Kanpur भी मिलता है आप उसमें एडमिशन ले लीजिए। इस बात को समझिए, एक्सपीरियंस बेसिस पे बोल रहा हूँ। आज की डेट में जो लोग एमटेक को वैल्यू नहीं देते हैं, एमटेक के थ्रू अपने आप को मानते नहीं हैं, नीरस है, ये है, हम उन लोगों को बहुत इंटेलेक्चुअल नहीं मानते हैं। हाँ, अगर उनका लक्ष्य स्ट्रिक्टली यूपीएससी आईएएस है या स्ट्रिक्टली आईईएस है and they don't want to listen, वो हमें सुन भी नहीं रहे होंगे संभवतः, तो उनके लिए मैं कुछ नहीं कहता हूँ। लेकिन ऑन एवरेज हैं आप, आप में बहुत ज़्यादा मतलब फोकस अभी भी जनरेट करना है, चीज़ों को लेकर डाउट रहता है, you want to listen someone to understand something, then it means you lack over something. ठीक है, तो गेट का एग्जाम दीजिए। यूपीपीएससी एई और यूकेपीएससी एई ये आते रहते हैं। ड्यूरिंग that period आपकी एमटेक हो रही है, आप आ-, आसानी से टेक्निकल लोगों के बीच रह रहे हैं। जब भी कहीं जॉब भी करने जाएंगे तो वहाँ पे एक्सीएन होता है, जूनियर इंजीनियर होता है, आपस में बातचीत करते हैं। वहाँ पे आपको एसडीएम तहसीलदार से भी इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है, जब जैसे ही टेंडर वगैरह चीज़ें होती हैं, कहाँ पे कैसे काम होना है। तो कुल मिला के आप पढ़े लिखे लोगों के बीच रहते हैं, वहाँ पैसे का लेवल अलग हो जाता है और कुछ ज़िंदगी में बदलाव आ जाते हैं कि आज बैचलर हैं, कल आप मैरिड हो जाते हैं। तो एमटेक भी करने अगर आप वहाँ जाते हैं तो आपको बहुत कूल माहौल मिलता है, चीज़ें वहाँ आप डिस्कस कर सकते हैं ईजिली, और साथ में फॉर्म भरने का मौका मिलता है, बाहर जाने का मौका मिलता है, आप छोड़ भी सकते हैं, कोई आप पे बहुत बड़ा लोड नहीं रहता है। तो to get environment I will suggest to join MTech, और उसके साथ साथ आपकी तैयारी भी होती रहेगी। तो यही सब चीज़ें हैं। बाकी मिलते हैं, जल्द मिलेंगे और भी सजेशंस हम आपको देते रहेंगे। और हमारा यही इंटेंशन है कि what I earn that is you are your selection, what I earn that is your selection. अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो ये मेरी सबसे बड़ी अर्निंग है और ये मेरी इंटेंशन बनी रहे, इसके लिए मैं खुद को जिस भी लेवल पे बूस्टअप कर सकता हूँ करता रहता हूँ। आप लोगों की भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो, जो सपोर्ट और आप लोगों ने प्यार दिखाया, उसकी वजह से एक अलग स्तर की पहचान है। कई लोगों के ऐसे फ़ोन कॉल्स आए हैं, कई लोगों की ऐसी आ, मेल्स आए हैं जिनको पढ़ के लगता है कि हमारा जो एफर्ट है वो ब्लूजम तभी होता है जब सामने वाला सुनने वाला हो। अगर मैं बोलता चला जाऊं और सुनने वाला कोई ना हो, उन बातों को आत्मसात करने वाला कोई ना हो, तो क्या वैल्यू है स्पीकर की? कोई वैल्यू नहीं है। Listener is always more supreme than speaker. और यही मैं कहना चाहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, न सिर्फ बातों के साथ कुछ एग्जीक्यूट करते हैं। Thanks for watching.